नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है वाइम डोल सोलीशन के एक नए वीडियो पे तो अगर आप हाई प्रॉफिटमल बिजनस सर्च करें तो आज का वीडियो आप लोग के खास होने वाला है तो आप लोग को पता है कि डे बाए डे जो है नंबर ओफ वेकल जो है आप हाई प्रॉफिट अर्न कर सकेंगे तो इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल जानकारी में आपको देने वाला हूं कि अगर आप कारवाश का बिजनस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन चीज़ों की रिकॉर्मेंट रहेगी आपको कौन से लाइसे ले पहले आपको मिले वीडियो में आगे बढ़ते और बात करेंगे कि आप कारवाश का बिजनस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं तो फेंट सबसे पहले तो आपको जिस लोकीशन में आप कारवाश का बिजनस स्टार्ट करना चाहते तो आपको पहले सर्वे करना पड़ेगा कि वहा हम दोसे दिखेंगे कि कि पिन-किन चीज़ों के रिकॉर्मेंट रही हैं अगर आप कारवाश का है परभास स्टार्ट करना चाहते हैं। फैंट्स requirement की बात करें तो यहां पर आपके पास में 1000 स्कौर फिट से लेकि 2000 स्कौर फिट एरिया जो है आपके पास में होना चाहिए और यह जो space area है ना friends आपको मैंने बता है कि high residential area के जो है किसी भी nearby में होना चाहिए क्योंकि अगर high residential area है तो friends वहाँ से number of customer जो है आपके car washing unit पे आएंगे और वहाँ से जो है आप door to door भी car washing की service भी provide कर सकते हैं तो इसके बाद जो दूसरा requirement है आपको car wash के market के बारे में अच्छी knowledge होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है वैसे area को choose करें जहाँ पे number of car wash unit पहले से exist हो अगर उस तरह के area में अगर आप open करते हैं तो friends हो सकता है आपके पास number of customer ना आए क्योंकि friends पहले से ही अग आपको बोरिंग होना चाहिए बोरिंग के facility रहेगे तो friends वहां से आप पानी बहुत ही असान तरीके से ले सकेंगे अगर बोरिंग नहीं है तो friends आपको बोरिंग करवाना पड़ेगा इसके बाद जो है आपको infrastructure डिबलप करना पड़ेगा इंफ्रा स्ट्रक्चर में क्या क् चेयर की requirement रहेगी बिलिंग के लिए आपको computer printer आपको रखना पड़ेगा तो friends आपको देखना है कि आपको किस लेवल पर car washing का business start करना चाहते है उसी के accounting जो है आपको यहां पर requirement रहने वाला है इसके बाद जो है आपको main power के requirement रहेगे तो friends आपको यहां पर initial level पे 2-4 number of main power आ पड़ेने पड़ेंगा आपने बहुत जगा पर देखा होगा car washing का business जो है लोग इसी तरह सो open कर देते हैं बीना license लिए तो friends उस case में क्या होता friends वैसा car business यो unit रहता है वो कुछ दिन चलता है उसका बंद हो जाता क्योंकि friends उन लोग पास में proper license नहीं होते हैं तो आपको बत इसके बाद जो है आपको shop and establishment act के अंदर जो है आपको registration लेना पड़ेगा दिन इसके लाव जो है आप premises में बोरिंग करवाएंगे तो बोरिंग करवाने में friends आपको no cap से एक NOC लेना पड़ता है याने central ground waters department से आपको एक NOC लेना पड़ेगा कि आप per day कितना water आप consume करेंगे तो उस चीज़ का जो है एक NOC आपको लेना पड़ता तो याद रखे कि इस चार license के बीना आप car wash का बीना start नहीं कर सकते हैं इसके बाद सबसे बड़ा आपके मन में question आना चाहिए कि sir अगर हम लोग car wash का बीना start करते हैं तो आपको कौन कौन से चीज़े लगेगे car wash करने क लिए तो यहाँ पे अगर मेटिल की बात करें तो सबसे पहले आपको cleaning fluid लगेगा फ्रेंट्स यह cleaning fluid जो है use किया रहता है car wash करने के लिए इसके लिए car care products रखना पड़ेगा rubbing and waxing जो है आपको यहाँ पर रिकॉर्मेंट रहेंगे paint production भी आपको जरूद पड़ेगा alloy treatment हो गय लगने वाले हैं तो फेंट्स अब हम लोगों next portion की और बढ़ेंगे और बात करेंगे कि आपको कौन-कौन से machinery या equipment की आपको जूरत पड़ेगे car wash का unit open करने के लिए तो फेंट्स यहाँ पे अगर हम लोग car wash की unit अगर open करते हैं तो यहाँ पे आपको clear कर दूँ सबसे पहल जो है आपको weight and dry vacuum cleaner आपको लेना पड़ेगा double motor बला तो यहाँ पे अगर आप एक quantity लेते हैं तो आपको 34 जरका आपको price पड़ जाएगा इसके लब जो है आपको spray extraction machine आपको लेना पड़ेगा जिसका अभी market price 49,000 रपिया है इसके लाब जो है आपको generator या डिजी सेट या Honda आपको लेना पड़ेगा देखिए आप जिस जगहाँ पे open कर रहे हैं कारवाश का भी जाएगा तो वहाँ पे अगर line के facility available नहीं रहेगा क्योंकि फ्रेंट्स वहाँ पे आपका जो working hour है ऐसा नहीं हो सकता कि पूरा working hour जो है आपका line available रहे यानि current available रहे तो उस किसमें जो ह जो है आपको 50,000 रुपय खर्चा करना पड़ेगा अगर आप Honda लेते तो इसका यहाँ पर प्राइस मेंशन किया हुआ है इसके बाद जो है डूएल एक्शन पॉलिसर जेंटोल 21 एम का आपको लेना पड़ेगा जिसका market price अभी 24,000 रुपय अभी चल रहा है इसके लाब 30,000,000 के बीच में आपको मिल जाता है तो आपको मैं बता दूँ कि आप अगर स्टीन जेट कार वशिंग सर्विस देना चाहते तब ही जो है आपको यह लास्ट वला मशिन की रिकॉर्मेंट रहेगे अधर वैस आपको इस मशिन की रिकॉर्मेंट नहीं रहेगे तो यहाँ आपको कार वशिंग को बीचन स्टार्ट करना तो इसके लिए टूटल इन्वेश्मेंट कितना करना पड़ेगा तो यहाँ पर मैंने इन्वेश्मेंट को पूरा बाइफर के बता है तो आप लोग इन्वेश्मेंट के पूर्शन को ध्यान से देखें तो आपको बता ओपन करे उसके एकल जो है यह आपका इन्वेश्मेंट कर सकता है तो जो भी मैं आपको इन्वेश्मेंट दिखारो 보여 अपने लोकेशन के हिसाब से बता रहो तो सबसे पहले जो इनवेश्मेंट है आपका जहाँ प्रिमाई से सुपर वहां पर इंफ्राइस्ट्रक्टर डिबलप करना पड़ेगा इंफ्राइस्ट्रक्टर में क्या होगा कार वॉशिंग एरिया हो जाएगा एक्क्यूप्मेंट पर नाउना पड़ेगा है यहां पर आपने पास में पर अपने प送र 50,000 रपा है का रख नंबच के पातर नेका कह आएगा पाद के बाद करेएगा है करेंगा को तो यहां पे आपको मैं बता दूँँ कि फेंड्स आप बहुत ही आसान तरीके से आप 8 से 10 लाट के बीच में जो है इस विजनस को स्टार्ट कर सकते हैं तो फेंड्स यहां पे आपको इन्वेश्मन के लिए तो अब सबसे बड़ा कुशिन होता है कि सर इसमें हम लोगों को प्रॉफिट कितना हो सकता है क्योंकि आपने इन्वेश्मन तो कर दिया 8 से 10 लाग रोगया तो आपको प्रॉफिट में समझे में आना चाहिए कि आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है देखिए प्रॉफिट यहां पे टूटली डिपेंड करेगा कि आपका कस्टमर एक्योजिशिन कितना है जितना ज्युट अतना ज्यादा कस्टमर एक्योजिशिन होगा तो यहां पर हमनों पुरा बारेकी से समझेंगे कि आप जो है यहां पे कैसे profit earn कर सकते हैं तो profit समझने से पहले आपको समझना पड़ेगा कि आपका जो car washing unit है वहाँ से आप किस-किस तरह के service दे रहे हैं friends वहाँ पर जो है आप बहुत तरह के service दे सकते हैं बट यहाँ पर मेली में दो ही service हो consider कर हो सबसे पहला जो service है exterior wash चाहे आपके unit में two-wheeler आया या four-wheeler है आपको exterior wash का service आपको provide करना पड़ेगा इसके बज़ो interior clean service तो यह मेली four-wheeler के में बात कर रहा हूँ तो interior clean का भी service आप वहाँ से provide कर सकते हैं इसके लबाद आप door to door भी cleaning service आप कार का आप provide कर सकते हैं अगर आप देना चाहे तो fence हूँ अगर आप इस तरह के service देंगे तो आपको main power की ज़्यादा requirement रहेगी कुछ equipment जो है आपको अलग से purchase करने पड़ेंगे और वहाँ पे जो है आपको profit वे ज़्यादा होगा तो आप पे depend करता है कि आप door to door car wash की service प्रवाइट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं बट मैंली यहाँ पे मैं दो ही service हो consider करके चल लाओ तो यहाँ पे मैंने एक minimum consider किया है कि आपके car wash unit में अगर 10 number of 4 wheeler अगर car धुलवाने के लिए आते हैं इसके लवा है इसके लवा 10 number of 2 wheeler अगर आपके यहाँ पे 10 2 wheeler अगर धुलवाने के लिए आते हैं यानि कि वाशिंग के लिए आते हैं तो उस case में यहाँ पे मैंने charge दिखाया है कितना आपको charge करना है देख रहें charge of car and 2 wheeler wash vary as part location यानि फैंटिस यह लोकेशन के हिसाब से आपका वैरी करता है हो सकता है कि आपके state में 2 wheeler का जो washing का अलग charge हो 4 wheeler का वाशिंग का अलग charge हो बट यहाँ के according मैंने consider किया है तो जहार के टम ब्यार में सबसे कम है car washing का और 2 wheeler washing का price तो यहाँ पे अगर 2 wheeler की बात करें तो यहाँ पे 10-100 रुपया जो है चार्ज किया रहता है washing के लिए इसके बाद 4 wheeler washing की बात करें तो 300 से लेके 500 वैरी करता है इसके अलबा अगर interior की बात करें तो अगर आप 4 wheeler की interior wash करवाने जाएंगे तो फ्रेंट्स वहाँ पे 1000-15 रुपया के आपका पूरा वैरी करता है तो फ्रेंट्स आपको यहाँ पर समझ में आ रहा है कि किस तरह का यहाँ पे charge मैंने consider किया है तो फ्रेंट्स अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि daily basis पे आप कितना revenue कमा सकते हैं तो टू-wheeler में बात करें तो यहाँ पे मैंने इस तो भी बताया था कि दस टू-wheeler अगर washing के लिए आते हैं आपके car wash unit में तो उसके according जो है आपको देड़ सुर्पय चार्ज करना है तो देड़ सुर्पय अगर आप चार्ज करना है तो पंदर सुर्पया पर डे का revenue होने वाला है जो है हजार से पंदरा सुर्पय वैरी करता था तो यहाँ पर मैंने एक average भीच का लिया है तो बारा सुर रुपया मैंने यहाँ पर कंसरे किया तो इसके according बारा पच्छे साड़े याने च्छे जार रुपय यहाँ पर होता है तो यहाँ पर करेंगर टूटल रिवेन्यू क यहाँ पर कंसरे किया तो यहाँ रखेंगर इतना number of two wheeler और four wheeler वशिंग के लिए अगर आप कार वश बिजनस में आते है तभी जो है आपका डेली रिवेन्यू जो है 9000 का आपको मिलने वाला है तो मैंने यहाँ पर दो ही सर्विस कंसरे किया exterior और interior wash का अगर आप door to door अगर car wash की service पर भी provide करते हैं तो आपको उस service से और भी ज़्यादा आपको revenue earn हो सकता है तो चलिए यहाँ पर अगर आपको daily का revenue समझ में आ गया तो अब हम लोग देखते हैं कि आपको मैंने में कितना कमा सकते हैं तो देखें car wash का एक ऐसा business है जो की आपका मैंने का 30 दिन जो है open रहता है तो यह कभी भी जो है बंद नहीं होता है अगर किसी दिन ऐसा कोई emergency आगा तो उस case में जो है वो बंद रखते हैं otherwise जो है यह महने के 30 दिन जो है open रहता है तो यहाँ पे अगर 30 working days अगर consider कर रहते हैं इसके को नहीं 2,70,000 का revenue आपका परमंद का होता है तो सर यहाँ पर आप लोग कुशिन हो सकता है आप लोग बोलेंगे कि सर ऐसा थोड़ीना हो सकता है किसी दिन कम आए किसी दिन ज्यादा भी आए तो यहाँ पर मैंने क्या बोला किसी दिन कम भी हो सकता है किसी दिन ज्यादा भी हो सकता है तो यहाँ पर यह जो है आपका 2,00,000 से 3,00,000, के बीच में भी जाए तो फ्रेंट्स यहां पर एक average figure आपको समझे आना चाहिए कि दो लाग सतर हजार का जो है एक revenue जो है आप इस business से महिने का earn कर सकते हैं यहां तक clear हो रहा है तो तो friends अगर आपको यहां तक clear है तो friends अब हम लोग नेक्ष बढ़ेंगे और बात करेंगे कि net profit जो है कितना कमा सकते हैं friends नेट profit समझने के लिए सबसे पहले आपको जानकार होने चाहिए कि आपको महिने का expenditure कितना है इनके खर्च कितना है अगर आपको महिने का पता चल लिए तो फैंट्स आप बहुत ही असान तरीके से आप महिने का नेट प्रॉफिट निकाल सकते हैं तो देखिए यहाँ पर मैंने नेट प्रॉफिट पूरा निकाल कर बताया है देखिए अगर मंतली एक्सपेंडिशर की बात करें तो सबसे पहला जो आपका इसके लब जो भी आप मेंट पाउर इसके हैं तो यहाँ पर आपके table के बात का सकता है तो इसके लब जो भी आपके वस्हाँ डीजल जनेर्टर होगा इसका यहाँ पर डीजल का । प्र आइस मैंने दरज़द की बात कि तो आएउँ मेटल की बात करें याने फ्रेंट जो जो आपको समाल लगते हैं कारोशिंग करने के लिए तो उसको जो है मैंने महीने का 15,000 रुपय यहाँ पे इसके लबा मिसलीनियस यहाँ पे एकस्पेंडिचर आपको पांच जर पकड़ कर चलना पड़ेगा तो यहाँ पर महीने का एकस्पेंडिचर देखे तो फेंट्स टूटल जो है 72,000 रुपया आपका निकल के आ रहा है तो फेंट्स अगर आप महीने का यहाँ पर प्रॉफिट निकल के आ रहा है तो फेंट्स यहाँ पर को इस बिजनस में कितना आपको लागत लगा है और आप इस बिजनस से कितना प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं फ्रेंट्स यहां पर अगर आप 8-10 लाग पर इनवेश्मेंट किये हैं तो इसके एकॉर्डिंग आप यहां पर calculate कर सकते हैं कि आप break-even पॉइंट जो है कितने मंस में आप यहां पर कबर कर लेंगा अगर आपका 1,70,000 रुपया यहां पर महिने का अगर नेट प्रॉफिट होता है तो यहां पर अगर हम लोग 15,000 भी consider करें नेट प्रॉफिट देड़ लाग के हिसाब से आपका 15,90 यानि कि छे मैना में जो है आप अपना break-even point यानि कि अचीव कर लेंगे तो फेंट्स आप मुझे कोई ऐसा बिजनस बताए जिसमें आप अपना ROI जो है तुरंत कवर करें तो फेंट्स यह car wash का एक ऐसा बिजनस है जिससे आप high profit earn कर सकते है तो फेंट्स अगर आपको car washing का बिजनस टार्ट करना चाहता है और इसके रिकनिंग और भी आपको guidance चाहिए तो फेंट्स दिये गे number पर आज ही call कीजिएगा हम लोग जो है consultants प् वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share कीजिए ताके फेंट्स जिन लोगों को नहीं जानकरी हो सगे बस आज के लिए इतना है इस वीडियो में धन्यवाद जैहिन